दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे त्रिफला चून के बारे में त्रिफला चून के फायदे त्रिफला चून के नुकसान और किस तरह से त्रिफला चून का उप्योग करें इस वीडियो में हम बात करेंगे आईए शुरू करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं कि त्रिफला चून क्या है तोस्तों त्रिफला चून रसोई में पाया जाने वाला एक मसाला या कोई जड़ी बुटी नहीं है ये दो संस्क्रत के शब्दों से मिला हुआ यानि कि त्री यानि तीन और फला मतलब फल इसका मतलब यह है कि त्रिफला कोई एक फल या जड़ी बुटी नहीं बलकि एक चून के रूप में तीन फलों का मिशरण हैं और ये तीन फल हैं पहला आवला, दूसरा बहेडा और तीसरा हरड़ अब दोस्तों हम आपको इन तीनों के गुणों के बारे में बताते हैं, हम बात करते हैं पहले आवले की, संस्कृत में इसे अमृता, अमृतफल या आमककी के नाम से जाना जाता है, ये भारत में इसे कई तरह से उप्योग में लिया जाता है, आउले में भारी मात्रा में विटामिन C होता है जो की एंटी अक्सिडेंट की तरह काई इसमें पाचेंशक्ति ठीक होती है इसमें मुझुद विटामिन C एनीमिया के मरीजों के लिए बहुती लाबदायक होता है यह शरीर को डियोक्सिफाई करता है और जिन महिलाओं को मासिक धर्म में समस्याओं का सामना करना पड़ता है उनके लिए यह बहुती फायदेमन होत है यह लिवर किड़नी और फेंपड़ों के लिए बहुत अच्छा होता है अब बात करते हैं दूसरे फल की यानि की बहेडे की इसे विभीत की भी कहा जाता है जबकि संस्कत में इसका नाम विभीदक के है बहेडा को ओश्दी की रूप में उपयोग लिया जाता है इसके उपयोग से हाथ और पेर में जलन, कबज या आँखों में रोशनी की कमी होना इत्यादी परेशानियों का इलाज इससे किया जाता है ये खून को साफ करता है हानिकारक पदार्तों के साथ साथ शरीर के अतिरिक्त फेट को ये कम करता है तथा आपकी आँखों की दरश्टी को बढ़ाता है इसमें एंटी वाइरल और एंटी बेक्टिरियल गुन मौजूद होते हैं ये आपके बालों को जड़ों से मजबूत करता है और बालों का गिरना वह सफेद होना काफी हद तक कम करता है अब बात करते हैं तीसरे फल यानिकी हरड के बारे में इसे संस्क्रत में हरीत की कहा जाता है ये अक्रोड के जैसा एक फल होता है जिसे तब यूज में लिया जाता है जब ये पक्कर पीले रंका हो जाता है इसे आम तोर पर हर भी भी कहा जाता है हरड हरीत की सिर्फ स्वास्त के लिए ही नहीं बलकि तवचा के लिए भी पहुती फायदेमन होते हैं हरड आखों के लिए अध्वुत काम करता है और मोत्या बीन ग्लुकोमा जिसी बीमारियों को रोकने में मदद करता है यह उपचार प्रक्रिया में सुधार और सहायता करता है इसलिए हरड के उपयोग से घाव या अलसर तेजी से ठीक होते हैं हरड किसी भी तरह की तवचा संबंदित बीमारियों के लिए बहुती अच्छी ओश्दी है यह एंटी एजिंग की तरह भी काम करता है हरड लीवर के लिए और मस्तिश के लिए बहुत पावर पेक दवा का बन जाती है इन तीनों का मिश्रण स्वास्थ के लिए बहुती फायदेमन होता है इनका सबसे बड़ा योगदान यह है कि यह पेट को साफ रखता है और खून को साफ करता है खासकर उन लोगों के लिए तिर्फला चून अम्रत के तरह हैं जिनकी इम् अब दोस्तों बात करते हैं तिर्फला चून के फायदे के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे सहत के लिए तिर्फला चून के क्या-क्या फायदे हैं इनके बारे में बात करते हैं दोस्तों वजन घटाने से लेकर डाइबिटीस तक की कई स्वास्तिय समस्याओं के उखरदगार साबित होता है इसमें एंटियोुक्सिडेंट गुन्बी होते हैं जो कि बढ़ती उम्र के परभाव को कम कर सकते हैं इसमें कुछ ऐंटि-केंसर गुन्बी होते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं पाचन के लिए तरिफला के फायदे पेट के ठीक करने के लिए कई बार लोग ऐसी रिटी की दवाईयों का सेवन करने लग जाते हैं और उनसे आधी हो जाते हैं जो की सही नहीं है इसकी जगह अगर आप त्रिफिला चूंड लेते हैं तो त्रिफिला में मोजुद ओश्दिय गुण आपकी पाचन शक्ती में सुधार कर के पेट की परिशानियों से रहत दिलाते हैं यह पेट से संबंदित अन्य समस्याओं जैसे की कब्ज पेट खराब होना इरिटेबल बाउल सिंड्रोम आधी को ठीक कर सकते हैं आप त्रिफिला के सप्लिमेंट्स भी ले सकते हैं दोस्तों दूसरा है आँखों के लिए तिर जरूरी हैं आजकल कई बच्चों को बच्पन से ही चश्मे लग जाते हैं और आगे चलकर उन्हें कमजोर दृष्टी की समस्या होने लगती हैं बड़ों को भी बढ़ती उम्र के साथ मोतिया बिंद की समस्या होने लगती हैं ऐसे में वक्त रहते आप अपनी आँखों का ध्यान जरूर रखें त्रिफला आँखों के लिए एक टोनिक का काम करता है इसमें मोजूद एंटी ऑक्सिडेंट गुन और भारी मात्रा में मोजूद विटामीं C आँखों के लिए बहुती फायदे मन होता है अब बात करते हैं वजन कम करने के लिए त्रिफला चून के क सामस्या बन चुका है दिन भर ओफिस में बेठकर काम करना जंक फूट खाना और एक्सरसाइज न करना यदि हर किसी की दिन चद्या हो गई है तो इसी कारण मोटा पा बढ़ता जाता है कुछ लोग मोटा पा कम करने के लिए डाइटिंग या जिम का साहरा लेते हैं लेकिन कुछ खास असर नहीं होता ऐसे में अगर आप त्रिफला चूंड का सेवन किया जाए तो काफी हद तक फायदा हो सकता है त्रिफला चिकिसी एजेंट की तरह काम करता है ये ना सिर्फ वजन को कम करता है बलकि शरीर का फेट भी कम करता है जिम एक्सरसाइज ये योग के सा साथ अगर त्रिफला चूंड का सेवन करें तो आपको कुछ ही दिनों में फरक नजर आने लगेगा जल्द ही वजन घटने लगेगा और आप अपने वजन को जल्दी घटाने के लिए त्रिफला चूंड को एक गर्म ग्लास पानी में मिला कर दिन भर में करीब दो बार पानिया लेते हैं लेकिन कोई खास असर नहीं होता ऐसे में त्रिफला चूंड का सेवन हर इंसान के लिए एक रामबान इलाज साबिद हो सकता है इसके सेवन से गेज, पेट फूलना, कब्ज और पेट से संबन्नित अन्य कई परेशानिया उनसे छुटकारा मिल सकता है कब्ज की समस्या से बचने के लिए आप रोज रात को सोने से पहले, एक गिलास गरम पानी में एक से दो चमच त्रिफला चूंड मिलाकर उसका सेवन करें आप इस बात का ध्यान रखें कि इसे लेने के बाद आप किसी भी चीज का सेवन ना करें, ना ही आप दूद पियें या ना ही कुछ खाएं, रात को सोने से पहले आप एक गिलास गुनगुने गरम पानी के साथ में एक से दो चमच त्रिफला चूंड मिलाकर उसे पियें अब बात करते हैं हाट के लिए त्रिफला चूंड के क्या क्या फायदे हैं, शरीर को स्वस्त रखना है तो दिल का अच्छी तरह से आपको ध्यान रखना होगा, आजकल हर कोई तनाव से घिरा रहता है जिसका असर उसके स्वास्ते पर पढ़ता है, सिर्फ तनाव ही नहीं बलकि गलत खान पान से भी शरीर में कोलेस्टरोल का इस तरह बढ़ता जाता है, जिससे की दिल की बिमारिया हो जाती है, शायद आपको पता होगा कि त्रिफला के सेवन से आपका दिल भी स्वस्त रह सकता है, हाट के स्वास्त के लिए त्रिफला चूंड का सेवन करना फा क्या फाइबे हैं, अगर किसी व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक शम्ता सही नहीं है, तो वो व्यक्ति आसानी से बीमारी का शिकार हो सकता है, रोग प्रतिरोधक शम्ता कमजोर होने पर मोसम में थोड़ा सा बदला होने पर ही उसे सरदी जुकाम, बुकार या अन्य बीमारिय होने लगती है, ऐसे में तिर्फला चून आपके लिए एक अच्छा विकल्प साबित हो सकता है, ये रोग प्रतिरोदक शम्ता को बढ़ाने में काफी मददगार होता है, इसमें मोजुद कई एक्टिव कंपाउंड जैसे गेलिक एसिद, चेबूलेजिक एसिद, एलेजिक ए लिए आप तिर्फला चून का सेवन कर सकते हैं, अब बात करते हैं, गले के खराश के लिए तिर्फला चून, जरूरी नहीं है कि गले में खराश मोसम के बदलने से हो, कभी-कभी गर्मी के मोसम में ज़्यादा थंदी चीजों के सेवन से भी गले में खराश हो सकती है, इस गले में खराश से परेशान हैं तो तिर्फला चूंड का सेवन करें इससे न सिर्फ रोग प्रती रोदक्षमता में सुधार होगा बलकि गले की खराश की समस्या भी जल्द ही ठीक होगी अब बात करते हैं खून की कमी के लिए तिर्फला चूंड के फाइदे दोस्तों एनीमिया यानी शरीर में खून की कमी गंभीर समस्या हैं सही पोष्टिक अहार न लेना, मासिक धर्म के दोरान, अधिक रक्त इस्त्राव होना या कोई बिमारी होने से खून की कमी होना हो सकती हैं। खून की कमी से सिर्दर्द, ठकान, चिड़ चिड़ापन वा चकर आने जिसी कई समस्यां हो सकती हैं। कई बार तो खून की कमी जान लेवा भी हो सकती हैं, इसलिए पोष्टिक अहार के साथ साथ अगर आप तिरिफला चून का सेवन करते हैं, तो इस परेशानी से आप निश्चित की छुटकार अपा सकते हैं, तिरिफला में मोजूद विबित की खून की कमी की समस्या को दूर क होता है, तो शरीर की कई समस्याओं का शिकार हो जाता है, दिल से लेकर मस्तिष तक की परेशानी हो सकती हैं, और आगे चलकर ये समस्या जान लेवा भी हो सकती हैं, इसे में तिरिफला चून का सेवन शरीर में रक्त प्रभाव कम कर सकता हैं, इसमें एंटी वाइरल, एंट इलर्जिक गुण मौझूद होते हैं, इतना ही नहीं, इसमें मौझूद घटक दिल के लिए एक टॉनिक की तरह काम करते हैं, ये ना सिर्फ कोलेस्टरोल को कम करते हैं, बलकि रक्त प्रवाह में भी सुधार करते हैं, इसलिए अगर अभी तक आपने इसका सेवन शुरू नह होती हैं, हमारे शरीर में टोक्सिक यानि की विशेले ततों जमा होने लगते हैं, जिसका असर हमारे स्वास्ति पर पढ़ने लगता हैं, इससे कील मुहा से, अनिंद्रा, पेट की समस्या वा तनाव जीसी समस्या होने लगती हैं, ऐसे में इन विशेले ततों का शरीर से बा अच्छा option है इसे lexative की तरह उप्योग में लिया जा सकता है यानि पेट साफ करने के लिए एक अच्छे detoxifying agent की तरह इसका उप्योग किया जा सकता है दोस्तों दियोक्सिफाई करने के लिए आप इसे किस तरह उप्योग में ले हम आप बताते हैं सबसे पहले दो चम्मस तिरिफला चून ले एक गिलास गर्म पानी और साथ में अध्रक दो चम्मस तिरिफला चून को एक गिलास पानी में डाले और इसमें थोड़ा सा घिसा हुआ अध् अध्रक को कूट सकते हैं या फिर अध्रक को घिस सकते हैं आप इसमें डालें आप इस मिश्रण को आठ गंटे के लिए या आप इस मिश्रण को रात के समय तैयार कर लें और पूरी रात एक गिलास पानी में इससे रहने दें फिर इस मिश्रण को तब तक उबालें जब तक ये आधा न रह जाए अब इसे चान ले और इसमें थोड़ा सा निबू कारस मिला ले आपका डिटोक्सी फायर तैयार हो जाए और जल्दी असर करने के लिए इसे गर्म गर्म पिए लेकिन ध्यान रहे कि ये ज़ादा गर्म ना हो ये हलका गुन गुना हो आप इसे रोज सु होने से पहले तिरफला चूड को पानी में मिला कर भी ले सकते हैं अब दोस्तों बात करते हैं जोडों के दर्द या फिर गठिये के लिए त्रिफला चूड के क्या-क्या फायदे हैं जैसे जैसे उम्र बढ़ती है हड़्डियां कमजोर होने लगती हैं कई लोगों को लुख्या बीमारी के रूप में हो सकता है इसे में त्रिफला चुन का सेवन बहुत ही फायदेमन साभित हो सकता है यह शरीर को जरूरी पोशन प्रदान करता है इसका एंटी अर्थराइटिस असर गठिया की समस्या को कम कर सकता है इतना ही नहीं इसमें एंटी इंफ्लेमेंटरी गुण होते हैं जो कि गठिया के सूजन को कम करते हैं जब भी आपको अपने हड्यों में दर्द महसूस हो तो एक चमस तिर्फिला पाउडर एक गिलास पानी में मिलाकर आप ले सकते हैं और धीरे धीरे आपकी जोडों के दर्द की या गठिये की समस्या द दातों को स्वस्त रखने के लिए न सिर्फ अच्छे पेस्ट की जरूरत होती हैं बलकि उनकी देखबाल करने की भी जरूरत होती हैं सिर्फ दात ही नहीं बलकि पूरे मूँ की देखबाल भी जरूरी होती हैं क्योंकि कई लोग मूँ की बदबू या मसूरों में सूजन य बढ़ड और बह्यडा इन तीनों में कई प्रकार के गुण होते हैं जिसे एंटी-फंगल, एंटी-वाईरल, एंटी-बेक्टिरियल, एंटी-माइक्रोबियल, एंटी-अक्सिडेंट, विटामिन-C और कई तरह के गुण मौझूद होते हैं जो कि आपके पूरे शरीर के लि संक्रमन हैं तथा दर्द की समस्या है ओओ कम हो जाती है अब बात करते हैं दोस्तों डाइबिटीज के लिए तिरिफला चून के क्या-क्य फायदे हैं। 자, ट्रिफला चून किसी को भी हो सकती है। खासकर आज के यूग में जिस तरह का हमारा रहनसन है, हमारा खानक्य है। उस कारण डाइपिडीज होने की समस्या कई गुना बढ़ जाती है। त्रिफला चून डाइबिटीस के लिए काफी हद तक फाय देवन साबित होता है। इसमें एंटी डाइबिटिक शम्ता होती है और इसका हाइपोगलिस्मिक असर मदुमे को नियंतित करने में मदद करता है। इसके नियमिस सेवन से ब्लड गुलुकोज लेवल भी कम हो जाता है। ध्यान रहे कि आप जरूर से ज़्यादा इसका सेवन ना करें। वरना ब्लड शुकर अधिक कम या ज़्यादा हो सकता है। इसलिए किसी भी विशेशग्य या डोक्टर से आप एक बार बात जरूर करें आपको कितनी मात्रा में इसका सेवन करना है। अब बात करते हैं त्रिफला एंटी एलर्जी के तोर पर किस तरह से फायदा करता है। कई लोगों को त्वचा की एलर्जी होती हैं तो कुछ को सही खाना न खाने से पेट में गले में एलर्जी हो जाती है। अगर आपको भी एलर्जी की समस्या हैं तो आप त्रिफला का सेवन कर सकते हैं। त्रिफला में मौजूद anti allergic gun, bronchile allergy के खतरे को कम कर सकते हैं इसके लाबा त्रिफला कई अन्यतरे की allergy को भी कम करता है अब बात करते हैं गावों को भढ़ने के लिए तृफला के फाइद है दोस्तों तृफला चोट या गावों को भढ़ने में काफी हद तक लाबकारी होता है हम आपको यहाँ बता दें कि अगर कोई व्यक्ति हर रोज तृफला का सेवन कर रहा है तो वो व्यक्ति बीमारियों से दूर रह सकता है यहां तक कि उसका अलसर और घाव से भी बचाव हो सकता है इसमें एंटी इंफ्लेमेंटरी, एंटी ओक्सिडेंट, एंटी बेक्टिरियल और कई तरह की गुण मुझूद होते हैं साथ ही इसमें गाव को बढ़ने के लिए गुण होते हैं अब बात करते हैं दोस्तों, तोचा के लिए यानि कि आपकी स्किन के लिए तिर्फला चून के क्या-क्या फायदे हो सकते हैं तोचा को सही बनाने के लिए तिर्फला चून के क्या-क्या फायदे निकरी जवा तवचा किसी के भी व्यक्तित्व में चार चांद लगा देती हैं लेक जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तवचा की चमक कम होने लगती है इससे बचने के लिए लोग तरह तरह की क्रीम वर लोशन लगाते हैं लेकिन कई बार इन में तवचा और बेजान हो जाती है तता ज़्यादा जुर्यां पढ़ने लगती है ऐसे में तिर्फला चून एक अच्छा ओप्शन हो सकता है इसके सेवन या उप्योग से तवचा काफी सहत मंद रहती है इसमें एंटी ओक्सिदेंट गुन न सिर्फ तवचा की कोशिकाओं के लिए रख्षक का काम करते हैं बलकि तवचा की रख्षा कर उसे स्वस्ति बनाते हैं अब बात करते हैं आँखों के काले घेरों के लिए तिर्फला चून के फायदे दोस्तों डार्क सरकिल कई कारोण से हो सकते हैं जैसे कि तनाव, भोजन में पोशक ततों की कमी, सही खान पान यानि कि पोश्टिक आहर न मिलना, नींद की कमी, सिर्दर्द वो कई अन्या कारण हो सकते हैं एसे में तिर्फला चून का सेवन या तिर्फला चून का उपयोग काफी हद तक काले गेरों को कम कर सकता है जिसा कि हमने पहले बताया कि इसमें भारी मातरा में पोश्टिक ततों हैं जो काले गेरों को कम करने में मदद कर सकते हैं अब बात करते हैं बालों के लिए त्रिफला चून के क्या-क्या फायदे हैं इसके बारे में दोस्तों बालों को स्वस्त रखने के लिए महिला और पुरुष दोनों ही तरह तरह के शेम्पू वो कंडिशनर आजमाते हैं लेकिन इनके केमिकल से बालों की इस्थिती और भी खराब हो जाती हैं ऐसे में त्रिफला चून में मोज़ुद पोश्टिक तत्व बालों को सहर्द मन बनाते हैं और उन्हें बढ़ने में मदद करते हैं दोस्तों बात करते हैं तिर्फला चून के उप्योग के बारे में तिर्फला के गुन और भी ज़्यादा कारगर हो जाते हैं जब उसका सही तरीके से उप्योग किया जाए इसलिए हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं किस तरह से आप तिर्फला चून का उप्योग कर सकते हैं दोस्तों तिर्फला पाउडर आसानी से बाज़ार में मिल जाता है आप इसका सेवन पानी में मिला पर कर सकते हैं और यहाँ हम आपको चूरण बनाने की विधी भी बता रहे हैं सबसे पहले अगर आप घर पर तिर्फला चून बनाना चाहते हैं तो आपको इन तीन फलों को बाज़ार से लाना होगा पहला हरण, दूसरा बहेडा और तीसरा आउला दोस्तों इसको बनाने की विधी सबसे पहले सारी कच्ची सामग्रियों को एक करके ओकली में डाल लें और बारीक पीस लें और इसका पाउडर बना लें फिर सभी को चान लें अब इन चूरण को एक अनुपात, दो अनुपात, चार के अनुपात में मिलाएं जैसे आप हरड को 20 गराम लें, बहेडे को 40 गराम लें और आउले को 80 गराम लें तो ये एक अनुपात, दो अनुपात, चार अनुपात की स्थिति में आ जाएगा इन तीनों का आप पाउडर बना लें और तीनों को मिला लें इस मिश्रण को आप किसी प्लास्टिक के डबे में रख लें और इस मिश्रण को आप रोजाना उप्योग में लें आप इसको निम्बू के साथ में ले सकते हैं आप तिर्फला चून को पानी के साथ पी सकते हैं, अगर आपको इसका स्वाद पसंद नहीं है तो आप इसका रस बना कर भी ले सकते हैं तिर्फला रस के फायदे कई हैं, आप तिर्फला रस बनाने के लिए पानी में तिर्फला चून, थोड़ा शहद, थोड़ा निम्बू और चीनी मिला लें ध्यान रहें कि आप इन सामग्रें को हलका उप्योग करें तकि ज़ादा मीठा नहों यह सिर्फ तिर्फला के स्वाद को बदलाओ, लाने के लिए हम इसमें शहद, चीनी और नीमू करत डार रहें हैं दूसरा, आप तिर्फला की चाए बना कर भी इसे ले सकते हैं आप त्रिफला चून के पाउडर से चाय बना कर भी पी सकते हैं आप त्रिफला पाउडर को पानी में उबाले और स्वाद के लिए इसमें थोड़ा शहद मिला दें अगर आपको त्रिफला चून खाने में परेशानी है तो आप इसकी टेबलेट या कैपसूल के रुप में इसे ले सकते हैं बाजार में आसानी से आपको ये उपलद हो जाएगी और ये ज़्यादा महेंगी भी नहीं है आप एक दिन में एक से दो बार इन टेबलेट या इन कैपसूल का सेवन कर सकते हैं आँखों के लिए त्रिफला का उप्योग आप त्रिफला चून से आँखों को भी धो सकते हैं बस एक से दो चम्मच त्रिफला चून को गुनगुने पानी में राद बर भिगो दें और सुबह उठकर इस पानी को छान लें फिर इस पानी से आप अपनी आँखों को धोएं चेहरे के लिए त्रिफला का आप मास्क भी बना सकते हैं आपको सिर्फ इसका फेस मास्क बना कर उप्योग करना है फेस मास्क बनाने के लिए हम आपको यहाँ पर इसकी सामगरी और बनाने की वेदी बताते हैं सबसे पहले आप 3-4 चमच नारील का तेल में आदा या एक चमच त्रिफला पाउडर मिलाकर बेक मिश्रन तयार कर लें अभी इस मिश्रन को अपने चहरे वह गरदन पर लगाएं 10-15 मिट के बाद आप इसे खटा ले या अपना मुँ दोले इसे नियमित उपयोग से चेहरे की चमक काफी हद तक बढ़ जाएगी अब दोस्तों बात करते हैं तिर्फला चून के नुकसान के बारे में अब तक हमने तिर्फला चून के फायदे उनके उपयोग के बारे में बात करी है अब हम बात करते हैं तिर्फला चून के नुकसान के बारे में तिर्फला के फायदे के साथ साथ नुकसान भी है पहला गर्ब वती महिलाएं तिर्फला चून का उब्योग न करें क्योंकि इसकी तासीर जो है वो गर्म होती है और इससे गर्ब पात भी हो सकता है इसके अलावा जो माएं शीशु को इस्तनपान कराती हैं वो भी इसका सेवन ना करें इसके ज़रुस से ज़्यादा सेवन से पेट में दर्द डाइरिया की समस्या हो सकती है अगर आपको डाइबिटीज है तो इसका सेवन डोक्टर से पूछ कर या डोक्टर से सलाह लेकर करें इसके अधिक सेवन से अनिंद्रा की समस्या उत्पन हो सकती है तिर्फिला चून के अधिक उपयोग से लगातार वजन घटने की समस्या बढ़ सकती है अगर किसी को नई चीजों के सेवन से जल्दी एलर्जी होने की परेशानी है तो तिर्फिला का सेवन पहले कम मातरा में करें और देखें क्योंकि तिर्फिला से एलर्जी हो सकती है दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको बताया कि त्रिफिला के गुण न सिर्फ स्वास्थ के लिए बलकि त्वचा और बालों के लिए भी कितने लाबकारी है आप त्रिफिला के रसका सेवन कर सकते हैं क्योंकि त्रिफिला रसके फायदे भी अनेक हैं आप त्रिफला चूरण के फायदे पाने के लिए इसे सही तरीके से उप्योग करें त्रिफला चूरण का उप्योग कर हमारे साथ अपने अनुभों को नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो या ये जानकरी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप कोई कमेंट करना चाहते हैं कुछ पूछना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें और हमें बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा धन्यवाद दोस्तों